नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज मैं आपके लिए कोई जॉब अपडेट नहीं लेके आया हूं, काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं। बहुत सारे कैंडिडेट अभी टेंथ में हैं और उनका टेंथ का एग्जाम होने वाला है थोड़े ही दिनों में। तो बहुत सारे कैंडिडेट को ऐसे लग रहा है कि पास कैसे होंगे, क्योंकि पूरे साल कुछ भी नहीं पढ़े। बहुत सारे कैंडिडेट पास तो हो जाएंगे, अच्छे परसेंटेज कैसे बनाएंगे। कोई साठ परसेंट पे सोच रहा है कि मेरे साठ बनने चाहिए, कोई साठ वाला सोच रहा है कि मेरे अस्सी बनने चाहिए, अस्सी वाला सोच रहा है कि मेरे नब्बे बने, नब्बे वाला सोच रहा है कि मेरे पिचानवे बने। कि मतलब थोड़ा सा परसेंटेज में इम्प्रूवमेंट कैसे करें कि हमारे अगर परसेंटेज बन रहे हैं, मान लो कि आपको लगता है कि मेरे साठ परसेंटेज बनेंगे, तो उसको मैं सत्तर कैसे इम्प्रूव करूं। अगर जितना भी तुम्हारे पास टाइमिंग बचा हुआ है, अभी लगभग एक मंथ का टाइमिंग बचा हुआ है आपके पास, तो उस एक महीने में परसेंटेज को इम्प्रूव कैसे करें, और अगर कुछ भी नहीं पढ़ा है तो कैसे पढ़े स्टार्टिंग से, और मतलब कम टाइम में अच्छे नंबर कैसे लाएं, पेपर को पास कैसे करें, जिसको फेल होने का डर है वो पास हो कैसे हुए, जिसको पास हो जाएंगे तो वो अच्छे नंबर कैसे लाएं। उसी पे बात करूंगा। चार पांच आपको टिप्स बताऊंगा, एक तरह की ट्रिक है वो, वो आजमाना आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो पूरा देखें आखिरी तक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिसके भी भाई बंधु फ्रेंड सर्किल में टेंथ में है या ट्वेल्थ में है, सबके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। कोई सा भी एग्जाम हो आपका, बी ए बी एस सी का हो, उसके भी वीडियो मैंने बना के चैनल पे अपलोड कर रखे हैं, वो भी आप देख सकते हो। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जैसे कि आपके कितने सब्जेक्ट होंगे यहाँ पे, अप्रोक्स छः सब्जेक्ट होते हैं टेंथ में, हमारे ऑलमोस्ट छः ही सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें एक हिंदी होता है, एक इंग्लिश होता है, जनरल साइंस हो गया और एसएसटी हो गया, मैथ हो गया, पांच ये हो गए, एक थर्ड लैंग्वेज का कोई सब्जेक्ट होता है। तो छह होते हैं, हर एक सौ नंबर का होता है, तो कितने हो गए, छह सौ नंबर हो गए। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपके एग्जाम में अभी एक महीना है, ऐसे मान के चलो एक महीना है, तो सबसे पहले एक नंबर पे आप क्या करोगे, अपना क्या देखोगे, सिलेबस देखोगे। ठीक है, सिलेबस हो जाएगा, उसमें आपको ये देखना है कि सिलेबस के अंदर यहाँ पे कोई भी आपका वो पार्ट नहीं है कि प्रैक्टिकल होगा ये होगा। सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको सबसे पहले क्या करना है, आपने अपना सिलेबस देखा, उसमें आपको अपने इम्पोर्टेंट टॉपिक बोल सकते हैं या वो टॉपिक बोल सकते हैं कि जो टॉपिक आपको अभी आ रहे हैं उन पे ज़्यादा फोकस नहीं करना है। मतलब ये ये टॉपिक है, ये हमारा सिलेबस है, इतना इतना हमें पढ़ना है, ये एग्जाम में आएगा, तो वो चीज़ आपको सबसे पहले देखनी है। दूसरा पॉइंट क्या है, आपको प्रीवियस ईयर पेपर उठाने हैं, कितने, लास्ट फाइव ईयर के, लास्ट पाँच साल के आपको प्रीवियस ईयर के पेपर लेने हैं, मार्केट में मिल जाएंगे या कहीं भी, भी आपको मिल जाएंगे, वो उठाने हैं आपको, उनको देखना है, उनको ये एनालिसिस करना है कि फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन, ज़्यादातर क्वेश्चन किस टॉपिक से आ रहे हैं, कहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन हमें देखने को मिल रहे हैं, वो आपको एनालिसिस करने हैं। उसमें देख लोगे तो आप ये देख लेना उसमें से कि मुझे कौन सा टॉपिक आ रहा है, इसमें से मेरा कितना तैयार है और कितना मेरे को नहीं आ रहा, कितना मेरे इसमें तैयारी नहीं है, तो मुझे कितना अभी और देखना है। ये दो चीज हो जाएगी। प्रीवियस ईयर से आपको आइडिया लग जाएगा कि कौन सा टॉपिक या कौन सा चैप्टर कितना वेटेज दे रहा है। तीन नंबर आपका बात है, टाइम कम है उसको मैनेजमेंट कैसे करें। टाइम मैनेजमेंट कैसे करें कि सिलेबस ज़्यादा है, टाइम कम है, उसको पढ़ना कैसे है, कॉपी के अंदर लिखना कैसे है, उसका टाइम कैसे मैनेजमेंट करना है, वो मैं आगे बताऊंगा। ये हमें ऐसे करना है कि ये अभी टाइमिंग मान लो एक महीना या बीस दिन है, उसमें मेरे को कैसे पढ़ना है। तो आपको क्या करना है, अपने छह सब्जेक्ट को जो तीस दिन है, एक महीना है, उसमें डिवाइड करना है। एक सब्जेक्ट को कितने दिन मिलेंगे, पांच दिन मिलेंगे, और छह पांच कितने हो गए, तीस दिन हो गए। लास्ट वाला आपका चैप्टर होगा, सॉरी सब्जेक्ट होगा जिसका सबसे पहले एग्जाम हो रहा है, जैसे मान लो हिंदी का होता है मोस्टली सबसे पहले, तो हिंदी को आपको सबसे लास्ट में पढ़ना है। तो लास्ट के इस महीने में से आपके पाँच दिन बच रहे हैं ना, और जो हिंदी का पेपर आ रहा है पास में, तो इसको आपको पहले पढ़ना है। तो इसमें आपकी कंटिन्यू पढ़ाई हो जाएगी पाँच दिन, और आप पहले हिंदी का पेपर अटेम्प्ट कर दोगे, ठीक है। उसके बाद आपको ऐसे कंटिन्यू रखना है। आगे जैसे इंग्लिश का पेपर आ रहा है, ये दस तारीख को पेपर हुआ मान लो, ये हो रहा है कितनी तारीख को, पंद्रह का हो रहा है, तो पाँच दिन इसमें मिल रहे हैं, ठीक है, पाँच दिन मिल रहे हैं। तो इन पाँच दिन में आपने जो पढ़ा है वो यहाँ पे आसानी से रिवाइज हो जाएगा। आपको ऐसे नहीं लगेगा कि मैंने क्या पढ़ा या नहीं पढ़ रहा हूँ, ये नहीं, क्योंकि अगर आपने एक बार पहले पढ़ लिया उस महीने में, या आपको तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन जितना भी टाइम मिल रहा है इस पेपर के बीच में, तो आप उसको जल्दी जल्दी रिवाइज करोगे, तो आपके डबल बेनिफिट यहाँ पे हो जाएगा। उसमें क्या करना, आपको साथ साथ में क्या करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। शॉर्ट नोट्स से क्या होगा, अगर आप इन दिनों में ज़्यादा अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हो, टाइमिंग कम है, कुछ और काम में बिजी हो गए कहीं, अगर शॉर्ट नोट्स बना होगा तो आपको पूरा सिलेबस दोबारा से नहीं पढ़ना पड़ेगा। शॉर्ट नोट से आपको एक मोटा मोटी आइडिया रह जाएगा, पता लग जाएगा कि मेरे को ये ये चीज़ें पढ़नी है, मेरे सब्जेक्ट में ये चीज़ इंक्लूडेड है और मुझे यहाँ पे ध्यान देना है। तो शॉर्ट नोट आपको यहाँ पे बेनिफिट करेगा। सिलेबस देखा, प्रीवियस ईयर देखा, टाइम का मैनेजमेंट देख लिया।
अब पेपर स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करें, ठीक है, पेपर को अटेम्प्ट कैसे करें, सबसे मेन यही है कि पेपर हमें कैसे लिखना है। तो पेपर आप कैसे लिखोगे, पेपर लिखने का मैं आपको बता दूं, जैसे ये हमारी कॉपी है, ठीक है, तो जो बोलते हैं कि फर्स्ट इंप्रेशन ही लास्ट इंप्रेशन होता है। अगर आपने एग्जामिनर के दिमाग में स्टार्टिंग के चार पांच क्वेश्चन अच्छे से दे दिए, उनका आंसर अच्छे से दे दिया, तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। अगर आपने कचरा कर दिया, रायता कर दिया सारा, तो उसके बाद आप कितना ही अच्छे लिखना, उससे कोई फायदा नहीं होने वाला। तो आपको सबसे पहले वही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं जो आपको आ रहे हैं, अच्छे से उनके आंसर आ रहे हैं, वो पहले अटेम्प्ट करना है, जिससे आपका अच्छा इंप्रेशन बनेगा और उसका आपकी कॉपी के प्रति एक पॉजिटिविटी दिखेगी, तो वो इसको अच्छे से चेक करेगा और नंबर भी अच्छे से देगा, क्योंकि उनको कोई नंबर घर से देने नहीं होते हैं, वो पता नहीं किस मूड में आ रहे हैं घर से, क्या उनके प्रॉब्लम चल रही है। अगर आप भी सही से कॉपी में नहीं लिखा तो वो सारा गुस्सा आप पे आ जाएगा। अगर आपने पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिया अच्छे से, दूसरा कर दिया, चौथा कर दिया, ऐसे ऐसे अच्छे से करते रहे, किसी पर्सन को री अटेम्प्ट ना करें। पेज की आपके पास कोई कमी नहीं होगी, कॉपी फुल मिलेगी, अच्छी खासी बड़ी कॉपी होती है, आपको अगर भर जाएगी तो और भी मिल जाएगी। तो सबसे सिंपल सी बात है, साफ सुथरा लिखें और अच्छा लिखें। उसके बाद अगर डायग्राम बनाने की बात आएगी तो डायग्राम मोस्टली आप क्या करना, एक पेज में बनाने की कोशिश करना, ठीक है। अच्छा खासा डायग्राम बनाना, ऐसे मान लो ये कोई डायग्राम है, अच्छा सा बनाना, इसके ऐसे पार्ट्स लिखना, किस चीज़ का डाय, नीचे नाम लिखना जरूर कि चित्र करके या डायग्राम करके जो भी आपका है, किस चीज़ का डायग्राम बनाया वो अच्छे से लिखना और उसके पार्टीशन देना। इससे क्या होता है कि इंप्रेशन जाता है, वो सोचेगा बच्चे ने डायग्राम अच्छा बनाया है तो अच्छा ही उसके अंदर थ्योरी लिखी है, तो वो डायग्राम के बेस में भी आपको अच्छे खासे नंबर दे देगा आगे, क्योंकि इतना टाइमिंग नहीं होता है ना उनके पास पूरी कॉपी पढ़ने, किस किस की पढ़े कॉपी, और वही दस पंद्रह बीस क्वेश्चन रहते हैं हर बार, घिसे पिसे आंसर आते रहते हैं, घिसे पिटे हुए बार बार पढ़ के वही बोरियत हो जाते हैं, तो वो जल्दी जल्दी वहां से निकालते हैं कॉपियों को। डायग्राम अच्छा बनाना है, नीट एंड क्लीन बनाना है। कुछ कई बार क्या होता है कि हमारे विशेषताएं आ जाती है कि किसी पर्सन की बोलते हैं कि क्वेश्चन आया उसमें पांच विशेषताएं लिखो, तो ऐसे नहीं है कि आपने पहली विशेषता यहाँ पे लिखी, दूसरी इसके आगे ऐसे कर दी, दूसरी यहाँ खत्म हो रही है, तीसरी आपने यहाँ से कर दी, ये नहीं करना है आपको। अगर विशेषता ही पूछी है तो एक दो तीन चार पाँच ऐसे अलग अलग हर एक लाइन में अलग अलग लिखनी है, तो उसको कॉपी चेक करने वाले को आसानी रहे और वो आपको ऐसे डायरेक्ट नंबर दे सके।
ऐसे अटेम्प्ट करना है। दूसरा, अगर हिंदी का पेपर होगा तो वहां आपको ऐसे आंसर नहीं लिखना है। कई बच्चों की आदत होती है कि आंसर नंबर वन, आंसर नंबर टू ऐसे ऐसे करके लिखते हैं, क्योंकि हिंदी का पेपर है तो वहाँ इंग्लिश शब्द यूज करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो हो सकता है वो आपका हर एक क्वेश्चन में आधा आधा नंबर काट सकता है, आपने इंग्लिश यूज की है। हिंदी का मतलब आपको हिंदी में ही लिखना है, तो वहां आप क्या लिखोगे, उत्तर करके लिखोगे, ऐसे ऐसे उत्तर करके लिखोगे, ठीक है, आंसर नहीं लिखोगे। नेक्स्ट बात करूं, बहुत सारे कैंडिडेट क्या होशियार बनते हैं, होशियार चंद होते हैं ना, वो ज्यादा शाणे बनते हैं। तो आपकी कॉपी होती है, उसका पहला पेज देखना ऐसे होता है बना हुआ ऐसे, उसमें क्या होता है कि एक दो तीन ऐसे क्वेश्चन नंबर लगे होते हैं, बीस पच्चीस जितने भी होते हैं, मान लो तीस तक लगे होते हैं, नीचे होता है ऐसे टोटल करके लिखा हुआ। जितने भी आपके क्वेश्चन में नंबर आते हैं उसको फर्स्ट पेज पे उसको यहाँ पे फिल करना होता है। जैसे आपने एक नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, वो पांच नंबर का था, आपके तीन नंबर आए। एग्जामिनर क्या करेगा, एक नंबर क्वेश्चन में तीन नंबर आए, पहले पेज पे लिख देगा यहाँ तीन नंबर। उसके बाद दो नंबर में चार नंबर आए, यहाँ लिख देगा चार नंबर। उसके बाद आपने छह नंबर किया, उसमें आपके साढ़े तीन नंबर आए, यहाँ लिख देगा साढ़े तीन, ठीक है, वो ऐसे चलता जाता है। अब आप क्या करते हो, कई बार क्या करते हो कि एक नंबर क्वेश्चन को क्या दोबारा फिर यहाँ से अटेम्प्ट कर देते हो, पांच सात पेज भरने के बाद कॉपी को यहाँ फिर से आपने एक नंबर पे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर दिया, यहाँ भी उसने आपको साढ़े तीन नंबर दे दिए। फिर वो जब साढ़े तीन नंबर दिए होते हैं फिर वो जाता है पहले पेज पे देने, तो वो देखेगा कि मैंने पहले वाला क्वेश्चन तो ऑलरेडी इसका किया हुआ है, मैंने साढ़े तीन नंबर दे रखे हैं, तो ये क्वेश्चन कौन सा आया। तो हो सकता है इसमें वो क्या करेगा, यहाँ रिपीटेड लिख देगा, ठीक है, उस क्वेश्चन पे क्या लिख देगा, रिपीटेड लिख देगा कि दोबारा आ गया, और वो आपको एक भी नंबर नहीं देगा। हो सकता है इस नंबर को भी काट दे, हो सकता है कम वाला नंबर वहां चढ़ाए, हो सकता है ज्यादा वाला नंबर वहां पे चढ़ा दे, हो सकता है एक भी नंबर ना दे, वो उसके माइंडसेट पे उस पर डिपेंड करता है। ऐसा आप कब करोगे, किस सिचुएशन में करोगे, अगर आपका एक नंबर क्वेश्चन है, अगर उसके अंदर तीन क्वेश्चन दे रखे हैं ऐसे, ठीक है, तीन क्वेश्चन दे रखे हैं और आपको ये तीनों अटेम्प्ट करने हैं। आपने क्या किया, पहले एक नंबर क्वेश्चन के एक जगह दो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए, एक नंबर का फर्स्ट, एक नंबर का सेकंड। अब आपको तीसरा क्वेश्चन आ नहीं रहा है, तो आपने दो नंबर क्वेश्चन कर दिए, चार नंबर कर दिए, तीन नंबर कर दिए, पांच नंबर कर दिए। उसके बाद आपको तीसरे का आंसर आ गया कैसे कैसे, तो अब आप यहां करोगे ना एक नंबर का तीन नंबर ऐसे, तो ये मान्य है, इसमें रिपीटेड नहीं लिखा जाएगा। इसमें आपको जो आपके नंबर मिलते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे आपको दो नंबर मिले, यहाँ पे आपको डेढ़ नंबर मिला, तो यहाँ पे जैसे साढ़े तीन नंबर हो गया, यहाँ पे आपको दो नंबर मिले तो प्लस में दो नंबर और हो जाएंगे, टोटल हो जाएंगे साढ़े पांच नंबर। इस सिचुएशन में ये चीज चलेगी। अगर मल्टीपल क्वेश्चन के अंदर मल्टीपल क्वेश्चन दे रखे हैं और आप अलग अलग जगह अटेम्प्ट कर रहे हो तो वो चल जाएगा, पर एक क्वेश्चन दिया है उसको आप बार बार अलग अलग जगह अटेम्प्ट कर रहे हो तो वो नहीं चलेगा। इस चीज का विशेष करके ध्यान रखना है।
और आंसर नंबर सही से लगाना है क्वेश्चन के। बहुत सारे कैंडिडेट अच्छे से पेपर अटेम्प्ट कर देते हैं, पूरा पेपर अटेम्प्ट कर देते हैं, बट ऐसी गलती कर देते हैं उनके नंबर कट जाते हैं। आपको टाइमिंग भी अच्छा खासा मिलेगा, ढाई तीन घंटे मिलेंगे, तीन घंटे का अप्रोक्स पेपर होता है, तो टाइमिंग की कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। कॉपी भर जाएगी तो कॉपी मिल जाएगी, कंजूसी नहीं करनी है पेज के अंदर। पर आपको ये चार पांच ट्रिक जो मैंने बताई है इनका आपको विशेष करके ध्यान रखना है, तो आप अच्छे से अपने नंबर इंप्रूव कर सकते हो। और जिस कैंडिडेट की कुछ भी तैयारी नहीं है, क्या करूं मुझे पास होना है, तो वो भाई कुछ भी मत कर, अपने प्रीवियस ईयर पेपर उठा, पुराने क्वेश्चन पेपर उठा, ओल्ड पेपर उठा, पुराने चार पाँच साल के, उनको बेस के, के अकॉर्डिंग तैयारी करके जा, देख के, तो अच्छा खासा फायदा मिलेगा और तू अच्छे नंबरों से पास हो जाएगा। ये तो मेरी आज की सलाह देनी थी आपको कि टेंथ का हो गया, ट्वेल्थ का या बीए बीएससी, सब बच्चों का एग्जाम चल रहा है। मैंने सबके वीडियो बना के अपलोड कर रखे हैं, आप चैनल पे जाके विजिट कर सकते हो और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। ये बहुत उपयोगी है। खुद मतलब एक तरह से मान लो मेरी आजमाई हुई ट्रिक है या बहुत सारे लोगों का एनालिसिस किया है, उनकी यूज की हुई ट्रिक है, बहुत सारे लोगों से पूछ के मैंने वीडियो बनाया, ऐसे ही नहीं बनाया है, तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आएगी। आप ज़रूर ऐसे ट्राई करना, अगर आपके नंबर ना बढ़े तो गारंटी है नंबर ज़रूर बढ़ेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।